नमस्कार, जय हिंद साथियों। आज एक बहुत ही गहरा विषय है, जिस तरह से हमारे जो स्टूडेंट हैं, छात्र हैं, वो यूक्रेन में फंसे हुए थे, उनसे तीन गुना किराया वसूला गया। तो ये क्यों वसूला गया, इसके पीछे की कहानी पे आप नहीं गए हैं, या पीछे के तत्व पे आप नहीं गए हैं, या पीछे की सच्चाई पे आप नहीं गए हैं, क्योंकि ये प्राइवेट होना एयरवेज का, ठीक है, ये सबसे बड़ी वजह है। अगर प्राइवेट हाथों में चला जाएगा, अडानी अंबानी वगैरह वगैरह, तो ये तो मनमानी वसूली ही करेंगे। ये आपदा को अवसर की तरह मानेंगे, जैसे हमने कोरोना में भी इस तरह का चुकाया था कि भाई कहीं हमें घर, अपने घर जाना है तो जो प्राइवेट बसें थी उन्होंने तीन गुना, चार गुना, पाँच गुना जितना लिया उतना वो ले लिए किराया हमसे। उसी तरह से यूक्रेन में फंसे हुए विद्यार्थियों की, इसकी मैं घोर निंदा करता हूँ कि उनसे बीस हज़ार की जगह साठ हज़ार रुपये वसूले गए। और हम इंसान, हम भारत के वासी भी इस बात को भूल जाते हैं। बस हमें तो चुनावी घोषणाओं में या चुनावी, चुनाव आते ही हमें थोड़ा सा लॉलीपॉप दिया जाता है और हम भूल जाते हैं, ठीक है। जैसे कोरोना की बातें भूल गए हम, जैसे हम आ, बात करते हैं कि जिस तरह से किसानों का, किसानों की 700 किसान, 700 साढ़े सात सौ किसानों की शहादत जिस तरह से हुई थी दिल्ली में बैठे बैठे, उसको भी हम भूल गए। और सरकार भी पूंजीपतियों को बढ़ावा देने में लगी हुई है। ये कैसी सरकार है? सरकार को चाहिए कि अपनी धरोहर, अपनी संपत्ति को ना बेचे, प्राइवेट ना, प्राइवेट हाथों में ना जाने दे। इसके लिए सरकार कदम उठाए तो अच्छा होगा, क्योंकि सरकारी प्रॉपर्टी हमारी कुछ बची नहीं है। धीरे धीरे रेलवे प्राइवेट होते जा रहे हैं, धरोहर भी प्राइवेट होते जा रहे हैं, कोई भी स्मारक वगैरह है वो भी धीरे धीरे प्राइवेट की तरफ जा रहे हैं। तो ये गलत है और गलत का विरोध हमें करना चाहिए, आप सभी को करना चाहिए, मुझे करना चाहिए, उसे करना चाहिए, हर किसी को गलत का विरोध करना चाहिए। तभी ये सरकार जागेगी, तभी सरकार सही राह में चलेगी, ठीक है। आजकल नेता भी किस तरह से आते हैं कि जब चार साल वो चुनाव नहीं करेंगे, चुनाव में कुछ नहीं करेंगे, लेकिन लास्ट के साल में उन्होंने चुनाव में, चुनाव के लिए पूरा डेवलप करना है, सब कुछ करना है। लास्ट में तो उनके पास पता नहीं सौ सौ गाड़ियाँ आ जाती हैं चुनाव प्रचार करने के लिए। ये उस समय कहाँ गई थी गाड़ियाँ, सौ सौ दो दो सौ गाड़ियाँ, जब कोरोना काल था। एक पूछना चाहेगा ये भारत का युवा, भारत के सारे लोग, तो आपदा को अवसर ना बनाएं। यूक्रेन में फंसे हुए लोगों को फ्री में लाना था हमें, क्योंकि वो आपदा का समय था।
तो मोदी जी से चाहेंगे कि थोड़ा सा व्यवस्थाओं को सही करें, प्राइवेट हाथों में ना जाने दें, ठीक है। अब मैं बात कर लेता हूँ कि जैसे एक ये भी है, आपने ध्यान नहीं दिया होगा शायद कि जो हमारा नेट है वो पहले एक सौ उनचास जी, एक उनचास रुपये में डेढ़ जी बी आ जाता था एक महीने के लिए, लेकिन कोरोना आया, कोरोना में सबकी ज़रूरतें इंटरनेट पे बढ़ गई, क्योंकि सरकार ने बोला ऑनलाइन पढ़ो, राज्य सरकार ने बोला ऑनलाइन पढ़ो, केंद्र सरकार ने बोला ऑनलाइन पढ़ो, तो भाई अडानी अंबानी जी के भाव बढ़ गए और उन्होंने अब क्या कर दिया आप सभी जानते हैं कितना परसेंट नेट बढ़ा दिया। तो इसका भी विरोध करना ज़रूरी है। उम्मीद है आप सभी गलत का विरोध करेंगे, सच का साथ देंगे। जय हिंद, जय भारत, जय किसान।